Hello Friends, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर digital expo technical YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, मैं आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गाइज आप किस तरह से Windows 11 का iso image file को डाउनलोड कर सकते हैं। गाइज अगर आपके पास विंडोज़ 7, 8 या फिर विंडोज़ 10 है और उसे फ्रेंड्स आप अपग्रेड करना चाहते हैं Windows 11 में, तो गाइज Windows 11 का एक Minimum System Requirement है। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ और मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ Windows 11 का क्या Minimum System Requirement है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करना और सबसे लास्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा Minimum System Requirement, जो कि फ्रेंड्स अगर आप उसे फुलफिल करते हैं तो आप अपने सिस्टम में Windows 11 इंस्टॉल कर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं कर सकते। सो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं Minimum System Requirement और यहाँ पे प्रोसेसर जो है गाइस यहाँ पे वन गीगा वन गीगा हर्ट्ज होना चाहिए। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ये जरूर ध्यान देना चाहिए, आपका operating system 64 bit processor based होना चाहिए। अदरवाइज अगर फ्रेंड्स आपका सिस्टम में 32 बिट प्रोसेसर है तो फ्रेंड्स आपके सिस्टम में Windows 11 इंस्टॉल नहीं होगा। सो फ्रेंड्स आपको ये भी ध्यान देना है। और यहाँ पे अगर गाइस फ्रेंड्स मैं बात करूँ मेमोरी की, तो मेमोरी फ्रेंड्स आपको सिंपली चार जी बी होना चाहिए। और यहाँ पे स्टोरेज में आपको देख सकते हैं गाइस sixty four G sixty four G B और यहाँ पे सिस्टम फायरवॉल यहाँ पे यू ई एफ आई को सपोर्ट करेगा ये। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको tpm होना चाहिए, T P M two point zero. So friends यहाँ पर आप ग्राफिक्स कार्ड भी देख सकते हैं, यहाँ पे डिस्प्ले और यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन। सो फ्रेंड्स आप ये जो देख रहे हैं Minimum System Requirement, अगर आप इसे फुलफिल करते हैं तो आप अपने सिस्टम में Windows 11 को इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। अदरवाइज फ्रेंड्स आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब मैं बताता हूँ किस तरह से फ्रेंड्स आप जो है Windows 11 के iso image file को डाउनलोड करना है। ओके, तो गाइज इसके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक आपको मिल जाएगा, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स आप इस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स आप यहीं से आप Windows 11 के iso image file को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो गाइज इसका इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पर अब आपको सिंपली जो देख सकते हैं स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे click here to start download, आपको सिंपली यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। सबसे पहले मैं आपको दिखाएं तो Windows 11 यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन आपको देखने को मिला है यहाँ पे two one nine nine six. Okay, तो यहाँ पे सिंपली इस पर क्लिक करना है डाउनलोड पे। और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो फाइल साइज है वो four point five G B का। ओके, सो फ्रेंड्स इसके बाद आपको कुछ यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ। तो इसके बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं प्राइमरी डाउनलोड। ओके, तो इस पर आपको क्लिक करना है और ये डाउनलोड डाउनलोडिंग प्रोसेस वो स्टार्ट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स ये फोर पॉइंट फाइव जी बी का है, तो यहाँ पर सम टाइम वेट करना है आपको जब तक ये कंप्लीट डाउनलोड डाउनलोड ना हो जाए। सो फ्रेंड्स आप इसी तरह से Windows 11 के iso image file को डाउनलोड कर सकते हैं। I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस करें, जिससे हमारी कोई भी नई अपडेट होगी तो इसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। मैं मिलता हूँ फ्रेंड्स आपसे किसी नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ।